फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम प्रेजेंट करने वाले हैं आपके लिए ई अल्फ़ाबेट का सेकंड वीडियो। तो अभी हम पहुँचे हैं ई के ऊपर और अभी हमने पहले वाले वीडियो में ई का फर्स्ट पार्ट कवर अप किया था, अभी हम करने वाले हैं सेकंड पार्ट ई का। तो फ्रेंड्स, जो पहला वर्ड है जो ई के सेकंड पार्ट में आ रहा है वो है एंड्योर। एंड्योर का मतलब है सहन करना या फिर गम खाना। अब देखिए तो इसका इंग्लिश में मीनिंग होगा to suffer something difficulty, unpleasant और पेनफुल। तो कोई भी बहुत ज़्यादा पेनफुल चीज़ या फिर अनप्लेजेंट चीज़ हो जिसको सफ़र कर रहे हो आप, तो उसको बोलते हैं एंड्योर। फॉर एग्जाम्पल देखिए, our soldiers endure low temperature at Leh. तो अपने जो सोल्जर्स हैं वो बहुत ही लो टेम्परेचर में रहते हैं लद्दाख के अंदर, लेह और लद्दाख के अंदर, सियाचिन के अंदर, तो उसको बोलते हैं एंड्योर करना, यानी कि बहुत ही अनप्लेजेंट चीज़ को या फिर पेन को सफ़र करना, सहना उसको। अब इसको याद करने का तरीका देखिए, एंड में आप दूर चले जाओगे तो मुझे पेन एंड्योर होगा। तो अगर एंड में अगर आप मुझसे दूर चले जाओगे तो मुझे पेन होगा और वो कैसा होगा, एंड्योर होगा, यानी यानी कि उसको सहन करना बहुत ही मुश्किल होगा और बहुत ही अनप्लेजेंट होगा, डिफिकल्ट होगा। तो एंड देखिए, एंड में अगर आप दूर चले जाओगे तो मुझे पेन कैसा होगा, एंड्योर होगा। तो अब इस एंड वर्ड से आप इस एंड वर्ड से इसका मीनिंग निकाल सकते हैं। अगर आप एंड में मुझसे दूर चले जाओगे तो मुझे एंड्योर होगा, तो एंड्योर होगा यानी कि पेन होगा, बहुत ही डिफिकल्ट और अनप्लेजेंट कंडीशन हो जाएगी मेरे लिए। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। तो एंड्योर का मतलब to suffer something difficult, unpleasant और पेनफुल। अगला वर्ड है एनर्वेट। एनर्वेट का मतलब है निर्बल करना या फिर शक्तिहीन बनना। Something that is enervating makes you feel tired and weak. For example देखिए, this hot weather is really enervating me. अब इसको याद करने का तरीका देखिए, बीमारी जो इनर को एड करके आपको एनर्वेट करती है। एनर्वेट वो चीज़ होती है जो कि आपको बहुत ही टायर्ड कर देती है, वीक कर देती है, निर्बल कर देती है, तो उसी चीज़ को अपन बोलते हैं एनर्वेट। तो बीमारी जो इनर को एड करके, ऐसी कोई बीमारी जो आपको इनर को इनर से, इनर जो आपके सिस्टम है उसको एड करके आपको क्या कर देगी, वो हमेशा एनर्वेट करेगी, वो हमेशा आपको आपको दुर्बल बना देगी, आपको कमज़ोर बना देगी। तो जो बीमारी इनर को एड करेगी वो कैसी हो जाएगी, इनर्वेट करती है, यानी कि दुर्बल करती है। अगला वर्ड है एनफ्रेंचाइज। एनफ्रेंचाइज का मतलब है चुनाव में वोट डालने का अधिकार। To give a person और a group of people that right to vote in election. तो किसी को इलेक्शन में वोट देने का जो अधिकार देना है उसको बोलते हैं enfranchise. For example, the company voted to enfranchise 120 women members. तो कंपनी ने वोट किया कि एनफ्रेंचाइज करेगी कितने, 120 वुमेन मेंबर्स को। अब इसको याद करने का तरीका देखिए, कोई पार्टी का फ्रेंचाइजी ले ली तो आपको क्या मिलेगा, एनफ्रेंचाइज मिलेगा। अगर किसी पार्टी की आपने फ्रेंचाइजी ले ली तो कैसा होगा, एनफ्रेंचाइज मिलेगा, यानी कि वोट डालने का अधिकार मिलेगा। तो फ्रेंचाइजी अगर मैंने किसी कंपनी की फ्रेंचाइजी ले ली तो मुझे फ्रेंचाइजी मिलेगा, मुझे भी वोट डालने का अधिकार होगा क्योंकि मैं उस कंपनी का पार्ट बन चुका हूँ। तो फ्रेंचाइज की, फ्रेंचाइजी और एनफ्रेंचाइज एक जैसे वर्ड्स हैं जिससे आप रिलेट करके इसको याद इजीली कर सकते हैं। एंडेंजर, एंडेंजर का मतलब है पैदा होना या उत्पन्न होना। To make people have a particular feeling और make a situation start to exist. तो एंडेंजर का मतलब है कोई चीज़ को पैदा करना है, उत्पन्न करना। To make people have a particular feeling और make a situation start to exist. For example, he latest book has endangered a lot of controversies. His होएगा, his latest book, his latest book has endangered a lot of controversies. तो एंडेंजर का मतलब किसी चीज़ को पैदा करना या फिर उत्पन्न करना। अब याद करने का तरीका देखिए, gender based quota controversy endanger करेंगे। तो जेंडर बेस्ड, देखिए जेंडर बेस्ड यानी कि मेल और फीमेल वाली कंट्रोवर्सी करके भी वोट बैंक बनता है कई बार। तो ऐसी controversy, gender based controversy create करेंगे तो क्या करेंगे, एंड, एंड इसको क्या करेंगे, एंडेंजर करेंगे, यानी कि इसको स्टार्ट करेंगे। जब भी मेल फीमेल वाली बात है कि अगर कोई फीमेल कैंडिडेट खड़ी होती है इलेक्शन के अंदर तो हमेशा जेंडर बेस्ड कंट्रोवर्सी क्रिएट करती है, तो उसको बोलते हैं एंडेंजर करना, स्टार्ट करना। अगला वर्ड है इनिग्मा। इनिग्मा का मतलब है पहेली, something that is mysterious and seems impossible to understand completely. For example, she is a bit of an enigma. अब इसको याद करने का तरीका देखिए, नगमा का कैरेक्टर कैसा है, इनिग्मा है। नगमा, देखिए नगमा एक एक्ट्रेस थी बॉलीवुड, तो इनका कैरेक्टर कैसा है, इनिग्मा है। नगमा इनिग्मा, इससे आप याद कर सकते हैं, नगमा इनिग्मा। तो इनिग्मा यानी कि बहुत ही पहेली, बहुत ही मिस्टीरियस पहेली। एंजॉइन, एंजॉइन यानी कि आज्ञा देना, विधान करना। To order or strongly advise somebody to do something, to say that a particular action or quality is necessary. आज्ञा देना को बोलते हैं एंजॉइन करना। She enjoy, enjoined me strictly not to tell anyone else. तो एंजॉय यानी कि किसी को आज्ञा देना, विधान करना और एडवाइस करना, ऑर्डर करना कि particular action is quality is necessary. अब याद करने का तरीका देखिए, पापा ने कंपनी ज्वाइन करने का एंजॉइन दिया। पापा ने बोला कंपनी को ज्वाइन करना है, तो इसका क्या उन्होंने क्या किया, एंजॉइन दे दिया, उन्होंने ऑर्डर दे दिया, आज्ञा दे दी, विधान कर दिया। ओके, तो पापा ने कंपनी ज्वाइन करने का एंजॉइन दिया यानी कि ऑर्डर दिया। तो ज्वाइन और एंजॉइन एक जैसे वर्ड्स हैं, इजीली याद कर सकते हैं। अगला वर्ड है एनलिस्ट करना, सूची पत्र में नाम लिखना। टू ज्वाइन और to make somebody, somebody join the arm forces. Okay, for example 3000 man were enlisted, तो 3000 लोगों की नाम की सूची बनाई गई है। अब याद करने का तरीका, मिलिट्री के लिस्ट अपना नाम एनलिस्ट करो, मिलिट्री के लिस्ट में अपना नाम एनलिस्ट करो। तो एनलिस्ट यानी कि मिलिट्री का जो लिस्ट है इसमें अपना नाम एनलिस्ट करो, यानी कि सूची में डालो इसके अंदर ऐसे। अगला वर्ड है एनमिटी। एनमिटी का मतलब है बेर, विरोध, दुश्मनी। Feeling of hatred towards somebody. For example the traditional problem of the enmity between Protestant and Catholics. अब याद करने का तरीका देखिए, एनिमी के एनिमी टूवर्ड्स एनमिटी है, एनिमी के टूवर्ड्स एनमिटी है। एनिमी की जो होता है उसके टूवर्ड्स हमेशा कैसे होती है, एनमिटी होती है, यानी कि दुश्मनी की भावना होती है, ज़्यादातर ऐसा ही होता है हमेशा। तो ये दोनों देखिए प्लेयर्स हैं, तो इस प्लेयर की जो का एनिमी है, इसकी तरफ इसकी जो फीलिंग्स है वो हमेशा एनमिटी जैसी ही होगी, विरोधी जैसी ही होगी, दुश्मनी वाली फीलिंग होगी, हेट्रेट वाली फीलिंग होगी। ओके, तो एनिमी के तो एनिमी के टूवर्ड्स कैसी एनमिटी है, तो एनिमी और एनमिटी एक जैसे वर्ड्स हैं, आप याद कर सकते हैं। अगला है एनयू। एनयू का मतलब है ग्लानी, उदासी या फिर आलस। A feeling of boredom and mental tiredness caused by having nothing interested or exciting to do. For example, personal enmities and political conflicts. अब याद करने का तरीका देखिए, अनु मलिक के गाने सुन के एनयू हो गए। अनु मलिक एनयू एक जैसे वर्ड्स हैं, अनु और एनयू। तो अनु मलिक के अगर मैं गाने सुनूँगा तो क्या हो जाऊँगा, एनयू हो जाऊँगा, यानी कि बहुत ही आलस में चले जाऊँगा, उदासी वाले गाने हैं, बोर करने वाले गाने हैं। ओके, मेंटल टायर्ड कर देंगे गाने। तो अनु मलिक के गाने सुन के एनयू हो गया, यानी कि बोर हो गया, ग्लानी उदासी आ गई, अनु एनयू। अगला वर्ड है इनॉर्मिटी। इनॉर्मिटी का मतलब है बहुत बड़ा, the the great size effect और something, the fact of something being very serious, a very serious crime. कोई भी चीज़ जो बड़ी हो, क्राइम हो या सीरियस चीज़ हो या फिर कोई आ, कोई भी चीज़ बाकी कोई बहुत बड़ी चीज़ हो, उसको बोलते हैं enormity. For example, I don't think you really realise the enormity of the problem. तो आपको समझ नहीं आ रहा कि आप, आप समझ नहीं पा रहे हो कि कितनी बड़ी प्रॉब्लम है। अब इसको याद करने का तरीका, नॉर्मल पर्सन इनॉर्मलिटी नहीं है। तो नॉर्मल पर्सन होते हैं वो कभी भी इनॉर्मिटी नहीं होते हैं। इनॉर्मिटी के यानी कि बड़े। अब देखिए ये इनॉर्मिटी है, ये पर्सन क्या है, इनॉर्मिटी, और ये नॉर्मल पर्सन है। ये बास्केटबॉल प्लेयर हैं जो कि बहुत बड़े हैं, तो ये इनॉर्मिटी है, बहुत बड़े हैं। ये नॉर्मल पर्सन है, तो नॉर्मल पर्सन इनॉर्मिटी नहीं है, उनके जितने बड़े नहीं है। तो नॉर्मल इनॉर्मल एक जैसे वर्ड्स हैं, इनसे आप याद कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वर्ड है एंट्रीट। एंट्रीट का मतलब है विनती करना या फिर प्रार्थना करना। To ask somebody to do something in a serious and often emotional way. For example, I entreat you don't get caught out again. अब इसका याद करने का तरीके से ट्रीट देने के लिए एंट्रीट करते हैं। तो ट्रीट देने के लिए क्या करते हैं, एंट्रीट करते हैं, यानी कि विनती करते हैं, प्रार्थना करते हैं, इमोशनल और सीरियस वे में बोलते हैं। वैसे तो ट्रीट लेने के लिए लोग करते हैं ऐसा, लेकिन कई लोग होते हैं जो ट्रीट देने के लिए भी करते हैं। तो ट्रीट देने के लिए एंट्रीट करते हैं, यानी कि to ask somebody to do something in a serious and often emotional way. विनती करना, प्रार्थना करना, वो बोलते हैं एंट्रीट करना। अगला वर्ड है आपके लिए एंट्री। एंट्री का मतलब है the main dish of the meal और a dish served before the main course. जब जो मेन खाना होता है आपका लंच या डिनर होता है, उससे पहले जो खाना थोड़ा बहुत आपको स्टार्टर मिलता है उसको बोलते हैं entry. She had a entry into the city's activated society. अब इसको याद करने का तरीका देखिए, गले की एंट्री साफ करने के लिए एंट्री, गले की अगर एंट्री साफ करनी है तो उससे पहले अगर आप कुछ खाते हो तो उसके को क्या बोलेंगे अपन, एंट्री वो बोलेंगे उसको। तो गले की एंट्री, एंट्री, ये दोनों एक जैसे वर्ड्स हैं, आप इजीली याद कर सकते हैं।
अगला है इनुमरेट करना। इनुमरेट यानी कि गिनना, संख्या करना, to name things separately one by one. Enumerate यानी कि किसी चीज़ को गिनना एक एक करके। She enumerated the many obstacle she had encountered. अब याद करने का तरीका देखिए, चीज़ों को नंबर में रेट करके बताना एनुमरेट करना है। देखिए चीज़ों को नंबर, देखिए इसमें नंबर भी आ रहा है और रेट भी आ रहा है, तो चीज़ों को नंबर के हिसाब से रेट करने को क्या बोलते हैं, एनुमरेट करना बोलते हैं, क्योंकि उनको आप गिन रहे हो, उनकी संख्या करना। ओके, तो नंबर, चीज़ों को नंबर में एड करना क्या है, एनुमरेट है, यानी कि उनको गिनना है। इनंशिएट, इनंशिएट का मतलब है कहना या फिर उच्चारण करना। To say something, to say और pronounce words clearly, to express an idea clearly and exactly. तो किसी चीज़ को क्लियरली बताना, प्रोनाउंस करने को बोलते हैं एनंशिएट करना। For example, he enunciated his, his vision of the future. For अब देखिए इसको याद करने का तरीका, प्रोनाउंसिएशन एनंसिएशन का सही होना चाहिए। प्रोनाउंसिएशन क्या होना चाहिए, एनंसिएशन का सही होना चाहिए। ओके, तो एनंशिएट का मतलब है कहना फिर उच्चारण करना, प्रोनाउंस करना। अगला है ईऑन। ईऑन का मतलब है सदियां, बहुत जो लॉन्ग पीरियड होता है उसको बोलते हैं eon. For example, I have been waiting eons for my new computer. अब याद करने का तरीका देखिए, आपका पर्सन जाता है ईऑन के बाद वापस आता है। आपका पर्सन जाता है, देखिए फोटो में आपका पर्सन जा रहा है और ये किसके बाद आएगा, बहुत ही, जैसे कि मान लीजिए टेन ईयर्स के बाद आएगा, ट्वेंटी ईयर्स के बाद आएगा, तो ये बहुत किसके बाद आता है, ईऑन के बाद आता है। तो आपका पर्सन जाता है और ईऑन के बाद वापस आता है। ईऑन यानी कि सदियां, बहुत लॉन्ग पीरियड। अगला है इपुलेंट। इपुलेंट का मतलब है a decorative part on the shoulder of a piece of a clothing, especially on a military coat, shirt, etcetera. तो ये जो चीज़ है शोल्डर के ऊपर बना होता है पीस ऑफ क्लोथ, इसको बोलते हैं इपुलेट। और एग्जाम्पल देखिए, army man uses epaulette regularly. अब इसको याद करने का तरीका देखिए, एप्पल खा के मुंह, मुंह साफ करने के लिए एपुलेट। एप्पल खा के मुंह साफ करने के लिए क्या है, एपुलेट है। तो अगर कोई आदमी पर्सन नहीं है तो नॉर्मली इसको ऐसा लगता है, तो एप्पल खा के इसको क्या करेगा, मुंह साफ करने के लिए क्या यूज़ करेगा, एपुलेट यूज़ करेगा। तो एप्पल एपुलेट एक जैसे वर्ड्स हैं, इसीलिए आप इसको रिलेट करके आपको ध्यान रख सकते हैं। एप्पल खा के मुंह साफ करने के लिए एपुलेट। अगला वर्ड है इफेमेरल। इफेमेरल का मतलब है क्षणिक या फिर lasting for a markedly brief time, living और lasting only for a day और ए सर्टेन प्लांट्स और इंसेक्ट टू। तो किसी चीज़ को जो कुछ टाइम के लिए जो चलती है उसको बोलते हैं ephemeral. For example the ephemeral joys of childhood. तो यानी कि थोड़े टाइम के लिए जो जॉय थे उसको बोलते हैं इफेमेरल, या फिर कोई भी चीज़ थी जो कि थोड़े टाइम के लिए रही हो, इफेमेरल। फॉर अब देखिए इसको याद करने का तरीका, अभी मर गया इफेमेरल, अभी मर गया, कौन मर गया, इफेमेरल। तो यानी कि जो किस कुछ टाइम के लिए इस दुनिया में आया था, जैसे इंसान कुछ टाइम के लिए दुनिया में आता है, तो कौन मर गया, इंसान मर गया, तो क्या हो गया, इफेमेरल का इफेमेरल हो गया। इफेमेरल यानी कि lasting for a markedly brief time.
अगला वर्ड है इपिक। एपिक का मतलब है महाकाव्य। अ फिल्म, पोएम और book which is long and contains lot of action using dealing with historical subjects. तो कोई ऐसी चीज़ जिसके अंदर बहुत सारे हिस्टोरिकल सब्जेक्ट हो, एक्शन हो, ड्रामा हो, उसको बोलते हैं एपिक। अब इसको याद करने का तरीका देखिए, महाभारत क्या है? एपिक है। महाभारत की देखिए, महाभारत को आप तो ध्यान रखना है, ये क्या है? एक एपिक स्टोरी है। Example, Mahabharata is the best epic book of the world. तो एपिक बोलते हैं जैसे कि रामायण हुई या फिर महाभारत हुई, इन बुक को बोलते हैं अपन एपिक स्टोरीज। अगला है epicure. A person who enjoy food and drink of high quality and knows a lot about it. जिसको खाने के बारे में और ड्रिंक्स के बारे में बहुत ज़्यादा पता है उसको बोलते हैं एपिक्योर। फॉर एग्जाम्पल एपिक्योर रेस्टोरेंट। अब याद करने का तरीका देखिए, हर चीज़ का क्योर हो जाएगा एपिक्योर से। तो हर चीज़ का देखिए, लड़का है एक लड़की को दे रहा है खाने के बारे में कोई अच्छी चीज़ दे रहा है डिशेस को, और बोल रहा है कि हर चीज़ का क्योर हो जाएगा किससे? एपिक्योर से। अगर आपको नॉलेज है खाने की अच्छी तो हर चीज़ का क्योर हो जाएगा किससे? एपिक्योर से। तो क्योर और एपिक्योर एक जैसे वर्ड्स हैं और इनको आप इजीली याद कर सकते हैं। अगला है इपिग्राम। इपिग्राम का मतलब है चुटकुला, चतुराई से पालना। A short saying or poem which expresses an idea in a very that is clear and amusing. For example, one of the Oscar Wilde most frequently quoted epigram is I can resist everything except temptation. अब याद करने का तरीका देखिए, एक ग्राम दारू पीने से सारे गम दूर हो जाते हैं, फिर आते हैं एपिग्राम। देखिए एपिग्राम होता है कि चुटकुला हुआ कोई या फिर चतुराई से किसी चीज़ को बोलना हुआ, ओके, उसको बोलते हैं एपिग्राम। तो एक ग्राम अगर दारू पी लेता है कोई, देखिए एक ग्राम दारू पी लेता है तो उसके बाद सारे गम दूर हो जाते हैं और फिर वो बोलना चालू करता है एपिग्राम। तो एक ग्राम एपिग्राम, एक ग्राम दारू पीने के बाद एपिग्राम, यानी कि चुटकुले, चतुराई से किसी बात को बोलना, एक्सप्रेस करना, किसी आइडिया को बताना। अगला है एनरैप्चर। एनरैप्चर का मतलब है प्रसन्न करना। If something or someone enraptures you, you think they are wonderful और fascinating. For example, the place at once enraptured me. अब याद करने का तरीका देखिए, मूवी का एंड कैप्चर एनरैप्चर करते हैं। मूवी का जो एंड है उसको कैप्चर करते हैं और वो कैसा होता है, एनरैप्चर करते हैं, यानी कि उसको एनरैप्चर करते हैं, यानी कि वंडरफुल बोलते हैं और बहुत अच्छा बताते हैं, प्रसन्न होते हैं उस चीज़ से। तो मूवी का एंड कैप्चर करके एनरैप्चर करते हैं, यानी कि प्रसन्न होते हैं। तो एनरैप्चर का मतलब हुआ प्रसन्न करना। अगला वर्ड है एंसॉन्स। एंसॉन्स का मतलब है बैठना, ठहरना, बसाना। If you are ensconced और ensconce और yourself somewhere, you are made or make yourself comfortable and safe in that place or position. अपने आप को कहीं दूर ले जाना और अपने आप को वहीं पर ही कंफर्टेबली फील करवाना, वहीं पर रुक जाना को बोलते हैं ensconce. For example, he ensconces himself in the chair. आपको इन क्वेश्चंस का आंसर नहीं आया तो आप छिप जाएंगे, एसॉन्स करेंगे। तो अगर आपको कुछ क्वेश्चन का आंसर नहीं आया तो आप क्या करेंगे, एसॉन्स करेंगे, आप छिप जाएंगे घर पे जाके, देखिए सो के उठ गई है, इनको आंसर नहीं आ रहे थे। तो आपने इन क्वेश्चंस का आंसर नहीं किया आया तो आप छिप जाएंगे एसॉन्स करके। अगला वर्ड है एंशू। एंशू का मतलब है फल होना, to happen after something else, specially as a result of something. For example, if the Europeans did not reduce subsidies, a trade war would ensure. तो इंश्योर है कि किसी चीज़ का होना, अगर कुछ, कोई भी चीज़ होती है तो उसको बोलते हैं एंश्यू होना। इन क्वेश्चंस का आंसर नहीं आते तो आंसू क्या करेंगे, एंश्यू करेंगे। अगर इन क्वेश्चन और आंसर नहीं आते तो आंसू हमेशा आएंगे ही आएंगे। आपने पेपर दिया है, फेल होने का डर है, तो इन क्वेश्चंस का आंसर नहीं आते तो आंसू, तो आंसू क्या करेंगे, एंश्यू करेंगे, यानी कि कुछ देर बाद स्टार्ट हो जाएंगे। To happen after something else specially as a result of it. Ensue यानी कि फल होना। अगला है एंटेल। एंटेल का मतलब है लगाओ। To make something necessary और to involve something. Such a large investment inevitably entail some risk. Such a decision would entail a much political risk. अब इसको याद करने का तरीका देखिए, कुत्ते के साथ टेल एंटेल है। कुत्ते के साथ जो टेल है वो कैसी है, एंटेल है, यानी कि उसका नेसेसरी है वो उसकी, और उसका उसका उसके साथ में लगाव है। तो कुत्ते की टेल एंटेल है, एंटेल यानी कि लगाव। अगला है एंटरप्राइज। एंटरप्राइज का मतलब है भारी काम, उद्योग, कठिन कार्य। Eagerness to do something new and clever despite any risk. For example, they showed a lot of enterprise in setting up his setting up this project. अब याद करने का तरीका देखिए, एंटरप्राइजिंग कंपनी एंटरप्राइज करते हैं। एंटरप्राइजिंग कंपनी क्या करते हैं, एंटरप्राइज करते हैं, हमेशा जोखिम वाला काम करते हैं, भारी काम करते हैं, कठिन काम करते हैं। तो एंटरप्राइजिंग कंपनीज एंटरप्राइज करते हैं, यानी कि भारी काम करते हैं। अगला है एंटरप्राइजिंग। एंटरप्राइजिंग का मतलब है उद्यमी या फिर साहसी। Good at thinking and doing new and and difficult things, specially things that you will make. For example, that was very enterprising of you, Vijay. Some enterprising members found way of reducing their expenses or raising their incomes. अब याद करने का तरीका देखिए, प्राइस का एंटर बहुत अच्छे से करते हैं कौन, एंटरप्राइजिंग। जो प्राइस का एंटर करते हैं वो बहुत अच्छे से करते हैं। प्राइस भी आ गया है और एंटर भी आ गया, तो एंटर प्राइस का एंटर बहुत अच्छे से करते हैं कौन, एंटरप्राइजिंग, यानी कि साहसी या फिर उद्योगी। अगला वर्ड है एंथ्रॉल। एंथ्रॉल का मतलब है दास बनाना। If somebody enthralls you, it is so uh, it is so interesting, beautiful, etcetera that you give it all your attention. For example, the passages passengers were enthralled by the scenery. अब याद करने का तरीका देखिए, थ्रिलर वाली मूवी को आप एंथ्रॉल करते हैं। जो थ्रिलर वाली मूवी बनती है, जैसे कि ये गॉडफादर देखिए बहुत ही फेमस मूवी थी, तो थ्रिलर वाली मूवी को अपन एंथ्रॉल करते हैं, यानी कि उसको इसके बारे में बहुत ज़्यादा उसके दास बन जाते हैं, उसके फ़ैन बन जाते हैं, ओके, उससे बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो जाते हैं। तो एंथ्रॉल वाली मूवी आपको एंथ्रॉल करती है, यानी कि उसके दास बन जाते हैं। अगला वर्ड है एंटाइज। एंटाइज का मतलब है फुसलाना, बहकाना, टू टेम्प्ट और persuade by arousing hope और डिजायर और by promising a reward. For example, they all entice doctor to move from one cities by paying them better salaries. अब याद करने का तरीका देखिए, पापा एंटाइजर बाइक दे के एंटाइज करते हैं। पापा मुझे एंटाइजर, ये बहुत ये पुरानी बाइक है तो एंटाइजर इसका नाम है, तो एंटाइजर बाइक दे के क्या करते हैं, एंटाइज करते हैं, यानी कि बहलाना, फुस, फुसलाना, बहलाने की कोशिश करते हैं। ओके, तो एंटाइजर और एंटाइज दोनों को मीनिंग आपको ध्यान रखना है। अगला वर्ड है एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी का मतलब है कीड़े मकोड़ों का अध्ययन। The scientific study of insects, research entomologist.
अब याद करने का तरीका, आंट और उसकी माँ के रोग की study कौन सी है? एंटोमोलॉजी है। फोटो में देख सकते हैं आप, यहाँ पे आंट है और इसकी study क्या है? एंटोमोलॉजी है। अगला है एंटूरेज। एंटूरेज का मतलब है राजा या धनी व्यक्ति। The group of people who travel with and work for important, important और फेमस पर्सन। तो कोई भी ग्रुप ऑफ पीपल जो कि किसी फेमस आदमी के साथ में जाएगा कहीं पर, या फिर जो इंपॉर्टेंट पर्सन है, फेमस पर्सन है, उसको बोलते हैं entourage. For example, the rock star arrived in the London with her usual entourage of dancers and backing singers. तो साथ में जो लोग चलते हैं किसी फेमस आदमी के साथ में, बहुत सारा क्रू चलता है, उसको बोलते हैं एंटूरेज। अब इसको याद करने का तरीका देखिए, टूर, पूरे टूर पे साथ चलता है एंटूरेज। जितना भी टूर होता है उसको हमेशा साथ में चलता है कौन? एंटूरेज। तो एंटूरेज और टूर, इससे आप याद कर सकते हैं। अगला है एपिलॉग। एपिलॉग का है उपसंहार। A speech piece of text which is added to the end of a play or book after giving a short statement about what happens to the characters after the play or book finishes. तो एपिलॉग को बोलते हैं एक वो चीज़, पीस ऑफ टेक्स्ट है जो कि है ना, कोई भी प्ले एंड होता है या फिर बुक एंड होती है, उसके एंड में लिखा जाता है कि जो इसमें लोग थे उनका क्या हुआ आफ्टर द बुक फिनिशेस, उसको बोलते हैं एपिलॉग। अब एग्जाम्पल देखिए, it is very difficult to write epilogue. अब इसको याद करने का तरीका देखिए, आप लोगों को थैंक्स करते हैं एपिलॉग में, आप लोगों को थैंक्स करते हैं, लोगों को एपिलॉग एक जैसे वर्ड्स हैं, आप लोगों को क्या करते हैं? थैंक्स करते हैं, लोगों एपिलॉग, लोगों को, आप लोगों को एपिलॉग एक जैसे वर्ड्स हैं, तो आप लोगों को क्या करते हैं? थैंक्स करते हैं किसमें? एपिलॉग में। तो यहाँ पे एपिलॉग देख सकते हैं, तो एपिलॉग बोलते हैं एक कोई भी टेक्स्ट को जो कि एंड में ऐड किया जाए, प्ले या फिर बुक के एंड में। अगला है एपिसोडिक। एपिसोडिक का होता है happening occasionally and not at a regular intervals. For example, the war between these two countries have been long drawn out and episodic. अब इसको याद करने का तरीका, सास बहू सीरियल का एपिसोड कैसा है? एपिसोडिक है। सास बहू का सीरियल जो है, क्योंकि सास भी कहीं बहू थी, फोटो में देख सकते हैं, तो ये सीरियल कैसा है? एपिसोडिक है, यानी कि बहुत ही कभी कभार आता है, डेली नहीं आता है। अगला है इपिथा। इपिथा का मतलब होता है समाधि लेख, स्मृति लेख। Word that are written और said about a dead person, specially words on a grave stone. तो जो एक ग्रेव स्टोन के ऊपर कुछ लिखा होता है कई बार, जिसके ये जो जिसकी ये कब्र है उनके ऊपर इसके बारे में कुछ लिखा होता है, इस पर्सन के बारे में, इसी को बोलते हैं इपिथा। ओके, तो इसको बोलते हैं epitaph. For example, these slums are on epitaph to the housing policy of 1960। अब देखिए इसको याद करने का तरीका, आपके ग्रेव के ऊपर टैब लगाए, ये आपका इपिथा है। अगर आपकी ग्रेव जो है, ये ग्रेवयार्ड है, इसके ऊपर अगर आपको टैप लगा दे तो ये क्या है? इपिथा है। तो ये क्या बोल जाएंगे इसको? इपिथा बोलेंगे इसको। अगला है इपिटॉम। इपिटॉम का मतलब है साक्षात उदाहरण। द टिपिकल और highest example of a stated quality as own by a particular person और thing. For example, he is the epitome of the modern young man. अब याद करने का तरीका, आपका टॉमी इपिटॉम है, आपका टॉमी डॉग्स में क्या है? इपिटॉम है। आपका टॉमी जो है ये इतना अच्छा है कि ये डॉग्स के लिए क्या है? इपिटॉम है, यानी कि उदाहरण है कि सभी को ऐसा बनना चाहिए। तो टॉमी क्या है? इपिटॉम है। टॉमी इपिटॉम एक जैसे वर्ड्स हैं और इनको आप कोरिलेट करके आंसर निकाल सकते हैं। अगला, अगला वर्ड है इपॉच। इपॉच का मतलब है युग। A long period of time is Specially one in which there are new advance, uh, advances and great change. For example, the president said the BITS country were moving into a new epoch which could be, which would be one of the lasting peace. अब देखिए इसको याद करने का तरीका, एक आम और दूसरे आम के बीच के पकने का टाइम क्या है, इपॉच है। देखिए एक आम पक गया है और दूसरे आम पक गया है, इसके बीच का जो टाइम है ना दोनों को पकने के, वो क्या है, इपॉच है, यानी कि बहुत ही बड़ा है। तो इपॉच को बोलते हैं युग। अगला है इक्वानिमिटी। इक्वानिमिटी का मतलब स्वभाव की संभाव, calmness and self control, specially after shock और डिसअपॉइंटमेंट और in a difficult situation. For example, he received the news of its mother death with remarkable equanimity. तो इक्वानिमिटी यानी कि बहुत ही कामनेस को और सेल्फ कंट्रोल को बोलते हैं इक्वानिमिटी। अब याद करने का तरीका देखिए, इक्वल एनिमल में इक्वान-, इक्वानिमिटी होनी चाहिए। जो इक्वल एनिमल है उनमें क्या होनी चाहिए, इक्वानिमिटी होनी चाहिए। जैसे दो बंदर है तो इनमें दोनों में कामनेस, सेल्फ कंट्रोल ये सब होना चाहिए। तो इक्वल एनिमल में इक्वानिमिटी होनी चाहिए। अब इसमें इक्वल भी आ रहा है और एनिमल भी आ रहा है, तो इससे आप लेट करके आंसर निकाल पाएंगे। इक्वल एनिमल में इक्वानिमिटी होनी चाहिए। अगला है एक्वेस्ट्रियन। एक्वेस्ट्रियन का मतलब होता है घुड़सवारी से संबंधित, connected with the riding horse specially as sports. They plan to hold the Olympian equestrian event in another part of the city. अब इसको आते हैं तरीका देखिए, कस के ट्रेन के पीछे भागते हैं कौन, एक्वेस्ट्रियन। कस के, देखिए फोटो में देखिए कस के क्या भाग रहा है, ट्रेन के पीछे भाग रहा है, कौन है, एक्वेस्ट्रियन। तो कस के ट्रेन के पीछे भागते हैं एक्वेस्ट्रियन, यानी कि घुड़सवारी से संबंधित। अगला है इक्वाइन। इक्वाइन का है घोड़ों का या फिर घोड़ों से संबंधित। Example, an outbreak of equine influenza, the portraits showed an aristocratic family with a long equine face. अब इसको याद करने का तरीका देखिए, क्यून का अपहरण कैसा है, इक्वाइन पे होता है। क्यून का अपहरण इक्वाइन पे होता है। क्यून इक्विन एक जैसे वर्ड्स है। क्यून का जो अपहरण है वो इक्वाइन पे होता है, यानी कि घोड़े के ऊपर होता है। तो क्यून का अपहरण इक्वाइन पे होता है, इसको घोड़े का अपडेट करके आंसर निकाल सकते हैं। अगला है इरेंट। इरेंट का मतलब भटका हुआ या फिर घूमने वाला। Doing something that is wrong, not behaving in an acceptable way. For example, using his care involved errant buses, bands and wandering wives. अब इसको याद करने का तरीका देखिए, रेंट देने में एरर करता है कौन, इरेंट। रेंट देने में एरर करता है कौन, इरेंट, यानी कि घुमक्कड़ जो कि घूमता रहता है, भटकता रहता है, जो कि रॉन्ग होता है अपने बिहेवियर के अंदर। तो रेंट देने में एरर करता है कौन, इरेंट। तो आपको इस चीज़ से ध्यान रखना है। रेंट देने में एरर, देखिए एरर भी है रेंट भी है, तो रेंट देने में एरर करता है कौन, इरेंट। तो इरेंट का यानी कि भटका हुआ है फिर घूमने वाला। अगला वर्ड है एडसेट्स। एडसेट्स का मतलब है कृत्रिम, artificial, not as a good as a real thing और product. I, I am allowed to eat asteroids chocolate made from the carbo beans. अब याद करने का तरीका देखिए, शेयर्स को अर्ज करते हैं एड्रेस से, शेयर को अर्ज करते हैं किससे, आर्टिफिशियल चीज़ से। देखिए शेयर को अर्ज करते हैं एस्ट्रेज से, एस्ट्रेज यानी कि आर्टिफिशियल और not current as good as real thing और प्रोडक्ट। अगला वर्ड है स्कैपेड। स्कैपेड का मतलब है दुस्साहसिक कार्य, an act involving some danger, risk or excitement because it is different from usual or और एक्सपेक्टेड बिहेवियर। तो जो दुस्साहसिक कार्य है, कार्य है, सम डेंजर इसमें रिस्क इन्वॉल्व होती है और जो कि नॉर्मल बिहेवियर से अलग है, उसको बोलेंगे escapade. For example don't do escapade. अब याद करने का तरीका देखिए, एस्केप करना दुश्मन से कैसा है, एस्कापेड है। एस्केप करना दुश्मन से एस्कापेड है। An act involving some danger, risk और excitement because it is different from the usual और एक्सपेक्टेड बिहेवियर। तो एस्कापेड उस उन वर्ड सही है जो कि वहाँ पे काम में लिया जाता है। अगला वर्ड है एश्यू। एश्यू का मतलब है छोड़ना या फिर त्यागना। To avoid something intentionally और to give up something. For example, although he appear to joy, enjoy a jet setting life, he eschewed publicity, publicity and avoid light clubs. तो एस्क्यू मतलब छोड़ देना या फिर त्यागना। अब याद करने का तरीका देखिए, गम को ऐसे चू करना, आपको एस्क्यू करना है। तो अगर गम को आपको चू करना है तो आपको एस्क्यू करना पड़ेगा सबसे पहले। एस्क्यू यानी कि छोड़ना पड़ेगी वो सारी चीज़ें जो कि जो कि ख़राब हैं। तो एस्क्यू का मतलब to avoid something intentionally और to give up something up. अगला वर्ड है इसोटेरिक। इसोटेरिक का यानी कि गुप्त। A very unusual understand और liked by only a small number of people, specially those with special knowledge. He has an esoteric no collection of old toys and games. तो इसोटेरिक का मतलब कोई भी गुप्त चीज़ जिसके बारे में पता ना हो उसको बोलेंगे इसोटेरिक। अब याद करने का तरीका देखिए, ब्रूस ली को ऐसे सौ ट्रिक आते हैं जो नॉर्मल मैन के लिए इसोटेरिक है। तो ब्रूस ली ये जो है बहुत ही फेमस फाइटर है मार्शल आर्ट्स के, तो उनको सौ tricks आती है जिससे नॉर्मल मैन क्या है, इसोटेरिक है। सौ ट्रिक इसोटेरिक एक जैसे वर्ड्स हैं, सौ ट्रिक इसोटेरिक। तो सौ ट्रिक आती है जो कि नॉर्मल आदमी के लिए क्या है, इसोटेरिक है, यानी कि बहुत ही सीक्रेट है, गुप्त है। अगला वर्ड है स्पॉइनेज। स्पॉइनेज का मतलब है जासूसी करना। The discovery of secret, specially political और military information of another country और the industrial information of the business. For example, the authorities have arrested several people suspecting of espionage. अब याद करने का तरीका देखिए, पाक ने एसपी की कैमरे में, कमरे में नाग को भेजा है स्पॉइनेज के लिए। तो पाकिस्तान ने क्या किया, एसपी के कमरे में नाग को भेजा है स्पॉइनेज में। देखिए स्पॉइनेज नाग आ गया है यहाँ पे, तो पाक ने क्या किया है, एसपी के कमरे में नाग को भेजा है स्पॉइनेज के लिए। तो स्पॉइनेज का मतलब हुआ जासूसी करना, चारावृत्ति। अगला है एस्पाउंस। एस्पाउंस का मतलब है पक्ष लेना या फिर सहारा देना। To become involve with और support of active support and activity और opinion. For example, she ran away with him to Mexico and espoused the revolutionary case. अब याद करने का तरीका देखिए, अपने स्पाउस, अपने स्पाउस को स्पाउस करो, तो यानी कि अपना जो पति है उनको सपोर्ट करो, इसका मतलब है सपोर्ट करना, पक्ष लेना उनकी, सहारा देना उनको। तो अपना जो स्पाउस है, जो स्पाउस है उसको क्या करो, स्पॉन्स करो। तो स्पाउस और स्पॉन्स एक जैसे वर्ड्स हैं जिससे आप इनको याद रख सकते हो। अगला वर्ड है एस्ट्रेंज। एस्ट्रेंज का मतलब है दूर रखना, चित फेर लेना। डिस्क्राइब ए हस्बैंड और wife who is not knowing, who is not now living with the person they are married to. तो एस्ट्रेंज का मतलब है जो हस्बैंड और वाइफ जो अब साथ में नहीं रहते हों। If you are estranged from your family और friends then you have seriously argued with them and are no longer friendly with them.
ये उसका एग्जाम्पल है। अब याद करने का तरीका देखिए, एक दूसरे के लिए एस्ट्रेंज हो गए। एक दूसरे के लिए कैसे हो गए? एस्ट्रेंज हो गए। देखिए यहाँ पे फोटो में ये अलग रह रहे हैं और ये अलग रह रहे हैं, तो एक दूसरे के लिए एस्ट्रेंज हो गए। एस्ट्रेंज यानी कि दूर रखना। अगला वर्ड है इथेरियल। इथेरियल का यानी कि आकाशीय, स्वर्गीय, extremely delight and light. She, she is the prettiest most ethereal romantic heroine in the movies. अब याद करने का तरीका देखिए, ईथर से नहाएगा तो आप रेडी इथेरियल, इथेरियल हो जाए, हो जाता है। रेडी क्या हो जाता है? इथेरियल हो जाता है। तो इथेरियल का मतलब आकाशीय, स्वर्गीय, एक्सट्रीमली डेलिकेट एंड लाइट। अगला है ईटियोस। ईटियोस का है लोकाचार, a set of beliefs, ideas etcetera about social behaviour and relationship of a person और ग्रुप। अब इसको एग्जांपल देखिए, the traditional public service ethos. तो ईटियोस का मतलब है लोकाचार। अब इसको याद करने का तरीका देखिए, इथोपिया का ईटियोस अच्छा है। देखिए इथोपिया एक कंट्री है, सूडान, केनिया इसके सामने, इसके पास में, सोमालिया, सूडान, इनके पास में इथोपिया। तो इसका जो ईटियोस है, इथोपिया का ईटियोस अच्छा है, यानी कि लोकाचार, सेट और believe, idea, social relationship, behaviour, ये इसका अच्छा है। तो इथोपिया का ईटियोस अच्छा है, तो इथोपिया से आप ईटियोस का मतलब जान सकते हैं। अगला है इथमोलॉजी। इथमोलॉजी का मतलब है शब्दों के उद्गम का शास्त्र। The study of the origin and history of the words और study of this type relating to one particular word. जो वर्ड्स हैं उनके ओरिजिन को पढ़ना, हिस्ट्री को पढ़ने को बोलते हैं etymology. For example, a list of selected words and their etymology is printed at the back of the book. अब याद करने का तरीका देखिए, ये आंटी से मिली जो ये बताएगी इटमोलॉजी। ये आंटी से मिली जो बताएगी इटमोलॉजी। एक आंटी है जिससे मिली और ये बताएगी इटमोलॉजी। इटमोलॉजी का मतलब शब्दों के उद्गम का शास्त्र, उद्गम का, उद्गम का, यानी कि the origin of the study of the origin and history of words. अगला वर्ड है यूलॉजी। यूलॉजी का मतलब प्रशंसा करना, स्पीच और piece of writing, poem etcetera containing great praise, specially for someone who recently died और stopped working. For example, he was the most self efficacy of man, the last thing we would have released was a eulogy. अब याद करने का तरीका देखिए, यूरोप के लोगों का यूलॉजी करते हैं। यूरोप के लोगों का क्या करते हैं? यूलॉजी करते हैं, यानी कि प्रशंसा करते हैं। तो यूरोप के लोग, यूरोप और यूलॉजी एक जैसे वर्ड्स हैं, और यूरोप वैसे भी बहुत अच्छी कंट्रीज हैं जहाँ पे उनका ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ह्यूमन का बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट है, तो इसके लिए अपन उनको क्या करते हैं? यूलॉजी करते हैं, यानी कि उनकी प्रशंसा करते हैं। सो फ्रेंड्स, आज के लिए ये वाले वर्ड्स हैं जो कि आपको याद करने हैं और आपको रिवाइज करने हैं। सो उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे, and thank you and all the best.